हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे साथ। आप देख रहे हैं Dev Raj Academy चैनल। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि apna e kendra में kyc कैसे करते हैं, पूरा कंप्लीट प्रोसेस। क्योंकि अगली वीडियो में मैंने बताया था सिर्फ वीडियो kyc, उसमें कुछ लोगों को समस्याएं आ रही थी, इसलिए मैं आज बताने जा रहा हूं कि आप कैसे कंप्लीट kyc अपना कर सकते हो घर बैठे ही बिना किसी की मदद लिए हुए, बहुत ही आसानी से। उसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा क्रोमा ब्राउज़र में। कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे आप और उसमें सर्च बार में सर्च करना होगा apna e kendra. उसके बाद में अपना e kendra की वो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। जैसे कि आप पहले रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अगर नहीं किए हैं तो वीडियो में डाल दिया हूँ, चैनल पे जाकर देख सकते हैं और उस हिसाब से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ साइन अप कर लेंगे। जैसा कि साइन अप तो आप कर ही सकते हैं, इसलिए मैं फास्ट में बता रहा हूँ थोड़ा, ताकि ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए स्पीड में थोड़ा कर लेते हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा समय लगाएंगे तो फालतू समय वेस्ट होगा। इसलिए देवराज चैनल समझता है आपकी समय की कीमत, इसीलिए स्पीड में हर काम को बताते हुए आपको हम बताते हैं किस तरह हो सकता है। उसके लिए आप यहाँ पर मैंने अपना डैशबोर्ड ओपन कर लिया हूँ, आप भी यहाँ पे अपना डैशबोर्ड ओपन कर लेना। और उसके बाद में आपको यहाँ पे kyc pending का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ पे kyc पे टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होकर आ जाएगा। और जैसे ही ये पेज ओपन होकर आएगा आप यहाँ पे सिंपली और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपनी मेंबर आईडी और पासवर्ड देखने को मिल जाएगा, मेंबर यूजर नेम और आईडी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आपको वेरीफाई पे टच कर देना है। जैसे आप वेरीफाई पे टच करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे आपका नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा, एजेंट शॉप नेम, आपको अपना शॉप नेम डाल देना है, जिसे मैं डाल देता हूँ देवराज। सॉरी एक मिनट, पूरा स्पेस हो चुका था लेकिन अब मैं वापस आ चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे डाल दूंगा देवराज और उसके बाद में यहाँ पे अपना सिलेक्ट स्टेट पे आ जाएगा, मैं अपना सिलेक्ट कर देता हूँ उत्तर प्रदेश। और यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना होगा, जिसे बा यहाँ पे मैं अपना आधार कार्ड नंबर डाल दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डाल देना है। और फिर उसके बाद आपको अपना बैंक खाते का नाम, जो भी आप नाम डाले हो वो नाम डाल देना है। यहाँ पे अपना बैंक डिटेल डाल देना है, बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर डाल देना है। अकाउंट नंबर आपको सिंपली आपके पासबुक पर जो कुछ भी है उसे सेम यहाँ पे लिख देना है। और उसके बाद में आपको जैसा मैं ये फिलअप करके आपको बता रहा हूँ लाइव प्रूफ के साथ। और यहाँ पे आप अपना अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना होगा। जैसे एड्रेस डाल देंगे आपको सिलेक्ट बैंक का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे अपना बैंक सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने अपना बैंक सिलेक्ट कर दिया हूँ और कुछ ही देर में आपको एक आईएफएससी कोड देखने को मिलेगा। आईएफएससी कोड फिलहाल यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा है, तो आपको चेंज करने में कोई दिक्कत भी नहीं, आप नहीं चेंज करोगे तो भी चल जाएगा, क्योंकि ये मास्टर आईएफएससी कोड रहता है। उसके बाद आपको अपने आधार कार्ड के फ्रंट को कॉपी का फ़ोटो लेना है सिंपली। जैसे मैं कैमरा ओपन कर लेता हूँ।
और मैंने इसकी फ्रंट की फ़ोटो खींच दिया हूँ और अपलोड हो चुकी है आसानी से, आप देख रहे हो यहाँ पर। और उसके बाद में आपको, सॉरी मैंने बैक की फ़ोटो ले ली थी, इस बार फ्रंट की ले लेते हैं क्योंकि हो सकता है कोई दिक्कत आ जाए तो आपको सही फ़ोटो डालना होगा। मैंने उसके बाद में फ्रंट की फ़ोटो, पीछे साइड की फ़ोटो खींच देते हैं और सही के बटन पे टच कर देते हैं, ये भी अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना होगा, जैसे कि मैं अपना फ़ोटो एक अपलोड कर देता हूँ। तो मैं अपना फ़ोटो अपलोड करने के लिए सिंपली आगे का कैमरा ओपन करता हूँ और मैं अपना फ़ोटो भी अपलोड कर चुका हूँ। यहाँ पर मेरी भी फ़ोटो आप देख रहे होंगे। और उसके बाद आपको नीचे पैन कार्ड की फ़ोटो को फ़ोटो अपलोड करनी है। यहाँ पे आप देख रहे हो, जैसे मैं कैमरा पीछे का करता हूँ और यहाँ पे अपना पैन कार्ड की फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ। और अपलोड करने के बाद आपको सिंपली पैन कार्ड भी अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे टच करना होगा। याद रहे आपकी फ़ोटो सिर्फ जेपीजी या जेपीजी और या जेपीईजी ही कलर फ़ोटो होनी चाहिए, जैसे कि सादी वाइट एंड ब्लैक नहीं चलेगी। उसके बाद आपको सबमिट पर टच कर देना। सबमिट करोगे आपकी kyc कंप्लीट हो जाएगी। आपको वापस वीडियो kyc मांगेगा तो वीडियो में सिर्फ आपको अपना आधार कार्ड लेके बताना है कि मेरा एड्रेस ये है और उसके बाद में आपको बताना है कि मेरी मेंबर आईडी क्या है। उसके बाद आपकी kyc अप्रूव कर दी जाएगी। आप देख रहे हो मेरा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। उसके बाद में आपका सबमिट हो जाएगा। जैसे सबमिट होने के बाद 24 घंटे के अंदर आपकी kyc अप्रूव कर दी जाएगी। अगली वीडियो में हम नेक्स्ट मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद। आपको वीडियो अगर नहीं कुछ समझ में आया होगा तो आप हमें कमेंट कर देना। हम अगले हर मंडे को आपको लेकर बताते रहेंगे, हर कमेंट बॉक्स का लाइव स्ट्रीम करेंगे। आप देख सकते हो you are are successful registration हो चुका है। अब मुझे वीडियो kyc करना होगा। वीडियो kyc के लिए मैंने वीडियो अपलोड कर दिया हूँ यूट्यूब पर, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। अगले वीडियो में।